Hello everybody, very good morning बच्चों आज हम शुरू करने वाले हैं 19 अगस 2020 की वर्कशीट नमबर 20 क्लास 9 की वर्कशीट है और Lines and Angles वाले चप्टरों को हम कंटेन्यू करेंगे चलिए शुरू करते हैं Let's start with the angles ये दो parallel lines ली हमने कोई भी दो parallel lines आपको पता है parallel lines never meet जो समानतर रेखाए होती हूँ कभी नहीं मिलती उस पर हमने एक intercept किया हमने यहाँ पर उसको intersect करती हुए एक line डाली जाट इस called intersected line अब यहाँ पर बहुत सारे angles बन गए हैं जैसा कि आपको नजर आ रहा है Angle 1 is equal to angle 2 Can you see this? Angle 1 is equal to angle 2 होता है कारण बताती हूँ मैं Hindi में इसको कहते हैं संगत कोण English में इसको कहते हैं corresponding angles ठीक है बच्चे? Angle 1 is equal to angle 2 They are called संगत कोण या फिर corresponding angles कहते हैं इसको Angle 2 is equal to angle 3 Angle 2 is equal to angle 3 Reason ये दोनों हैं vertically opposite angles कौन से angles? vertically opposite angles चलते हैं वापस worksheet की तरफ और worksheet में देखते हैं worksheet क्या कहते हैं चलिए worksheet नमबर 20 है 19 अगस्त Lines and angles में हम लोग आज पढ़ने वाले हैं दो लाइने A, B और C, D जो आपस में एक दूसरे को काट रही हैं ठीक है बच्चे? ये दोनों line intersect कर रही हैं इन दोनों line ओको जो intersecting lines हैं इन lines को कहते क्या है और क्या है system यहाँ पर दो चार angles आपको दिख रहे हैं एक, दो, तीन, चार यहाँ मैं कहना चाहती हूँ angle 1 is equal to angle 2 and angle 3 is equal to angle 4 ये angle इसके इकवल है ये angle इसके इकवल है इसको कहते हैं शीर्ष अभी मुक कोन? शीर्ष भी मुक कोन? या फिर vertically opposite angles opposite है? हाँ ना? तो इसलिए इसको कहते हैं इसलिए इसको कहते हैं बच्चे vertically opposite अगल्स अगल्स ख्लेर है बच्चो? vertically opposite angles या शीर्ष भी मुक कोन कहते हैं? ठीक है? चलते हैं आगे यहां पर दो पैरलल लाइन्स दिखाए गई हैं क्या दिखाए गई हैं? दो पैरलल लाइन्स दिखाए गई हैं यहां पर कुछ कोण अंदर की तरफ है और कुछ कोण बाहर की तरफ है ठीक है? अब मैं लिखती हूँ एंगल 1, एंगल 2, एंगल 7 और एंगल 8 यह हैं एकस्टीर एंगल कैसे एंगल हैं? एकस्टीर या बाहर कोण कैसे कोण है बच्चे? एकस्टीर एंगल या बाहर कोण उसके साथ ही 3, 4, 5, 6 एंगल 3, एंगल 4, एंगल 5, एंगल 6 यह हैं interior angles कैसे angles हैं? अंदर की तरफ हैं? तो इनको कहते हैं interior angles या फिर आंतरिक कोन कैसे कोन? आंतरिक कोन यह clear हो गया? यह भी clear हो गया न, कोई doubt नहीं है आगे चलते हैं बच्चे यह दोनों parallel lines नहीं थी अभी तो parallel lines की बात नहीं हो रही है ठीक है बच्चो? अब हम आते हैं जब दो रेखाओं को एक त्रीएक रेखा काटती है तो आंतरिक और बाई यह कोन बनाते हैं? ठीक है? यहाँ पर कुछ और हाँ, अब आते हैं corresponding angles यह संगत कोन पर corresponding angles यह संगत कोनों पर यहाँ पर संगत कोन का जिकर है, संगत कोन हमने whiteboard पर देखा, मैं फिर से बता देती हूँ जब दो लाइने parallel हो और एक तीसरी लाइन उन दोनों लाइनों को काटती है तो angle 1 is equal to angle 2 1 is equal to 2 angle 3 is equal to angle 4 angle 5 is equal to angle 6 angle 7 is equal to angle 8 यह सारे angles आपस में बराबर है मैं फिर से समझा दू कैसे बना है एक एक करके समझे बच्चे यह angle ऐसे बनाए इस parallel line पर यहाँ पर इस ने intersect किया था हाना, यहाँ पर ही अगली line पर योगी parallel line है यह angle दोनों बराबर है ऐसे ही इस line ने यहाँ भी एक angle बनाया तो यहाँ भी बनाया, यह angle इसके एकुल है फिर यहाँ पर एक angle बना यहाँ पर एक angle बना यह angle इसके एकुल है फिर यहाँ पर एक angle बना और यहां पर यह दोनों एंगल आपस में इक्वल है जो भी कोण मैं आपको बता रही हूँ इनको कहते हैं संगत कोण या corresponding angles संगत कोण या corresponding angles ठीक है बच्चे वापस चलते हैं समझ गए हम लोग यहां पर कुछ सवाल पूछे गए हैं सवाल कहता है angle 3 का संगत कोण क्या होगा angle 3 का संगत कोण होगा angle 7 angle 2 का संगत कोण 2 का कौण सा होगा बच्चे 6 angle 4 का संगत कोण होगा angle 8 चलिए एक आंतर कोण कोण से होते हैं जब दो रेखाओं को एक तिरियक रेखा काटती है तब दो कोण जो की आंतरिक और भाये कोण हो और तिरियक रेखा के विप्रीत दिशामे हो एक आंतर कोण कहलाती है यहाँ पर चित्र नहीं बनाया गया है मैं बना के दिखा देती हूँ यह हमने एक लाइन कीजी एक और लाइन कीजी हमने यहाँ से इसको काटा यह वाला angle इस वाले angle के बराबर होता है दो कोण जो की आंतरिक और भाईय ना हूँ तिरियक रेखा जो की आंतरिक या भाईय कोण हूँ और तिरियक रेखा के विप्रीत दिशामे हूँ एक आंतर कोण कहलाते हैं ठीक है बच्चे यहाँ पर शायद यह दिखाने की कोशिश की गई है एक सकंद रुके बच्चे एक आंतर कोण मुझे इंग्लिश में नहीं एक आंतर कोण होता है बच्चे यह वाला कोण इस कोण के बराबर है यह कहने के कोशिश कर रहे हैं एंगल 1 is equal to एंगल 2 यह है एक आंतर कोण ठीक है बच्चे एंगल 1 is equal to एंगल 2 मैं बोर्ड पर चलती हूँ फिर समझाती हूँ आपको यह दोनों लाइने लिए हमने इनको ऐसे काटा यहाँ पर यह जो कोण है यह इस कोण के बराबर है यह opposite interior opposite angles है एक आंतर कोण बोला गया है इनको ठीक है बच्चे यह वाला कोण इस कोण के बराबर होता है इन सब के पीछे logic है वो logic मैं आपको समझा देती हूँ देखिए दो लाइने जब हमने ली यह एंगल बनाया बटा यह भी दोनों parallel line है तो जो यह एंगल यहां बना रही है यह line वही एंगल यहां बना रही है इसको कहते हैं संगत कोण यह corresponding angle यह clear हो गया यह clear है उसके बाद देखिए यहां जो एंगल बना वही एंगल यहां बना होगा क्योंकि यह 180 मानलो यह x बना तो यह बना 180-x यह x है तो यह भी 180-x तो यह angle भी बराबर हो गया ठीक है ऐसे ही यह वाला angle भी बराबर हो गया और यह वाला angle भी बराबर हो गया सबको linear pair से solve कर सकते हैं देखिए यहां बना और यहां बना same अगर same है तो यह है तो यह भी क्योंकि एक line पर यह भी है और यह भी है तो यह भी same ठीक है यह भी same यह सारे same हो गए अब हम आते हैं अगले कौनों की तरफ जिसको interior opposite angles बूला गया है मैं उनको बता देती हूं ये वाला एंगल हमने इसके बराबर बताया, देखिए मैं समझाती है, जब ये वाला एंगल, एंगल टू के बराबर है, कौन से कोण है संगत कोण या कोरिस्पांडिंग एंगल, हाना, एंगल 1 is equal to एंगल 2, हाना, लेकिन एंगल 1 is equal to एंगल 3, क्योंकि शीर्षा भीमुख कोण जिसको हमने कहा था, या vertically opposite angles, तो 1 is equal to 3, and 1 is also equal to 2, ये तो है शीर्षा भीमुख या vertically opposite angles, ये हैं corresponding संगत या corresponding angles, तो यानि यहां इसका मतलब इन दोनों equation से एक चीज़ सॉल जाती कि angle 2 is equal to angle 3 भी होगा, ये इसके भी बराबर है, ये इसके भी बराबर तो ये दोनों भी आपस में बराबर होंगे, चलिए, अब यहां पर जो अंदर वाले कोण थे वहीं बहार वाले कोण भी बराबर होंगे, जैसे कि, ये ये angle, ये line बनाई, ये angle तो हमने इसके एक बराबर बता दिया, तो ये वाला angle भी, इस वाले angle के बराबर होगे, ठीक है बच्चे, समझ में आ गई, ये बाई ये कोण होगे, वो anterior opposite angles होगे, अंदर वाले आंतरी कोण, और ये होगे, बाई ये कोण, ठीक है बच्चे, clear है सारी चीज़े, बहुत सारे कोण होगे, सबको बना के नहीं देखेंगे, नोट बुक अब हम आते हैं सवालों की तरफ, और सवालों से ही निकल में क्या आएगा, कि कौन सा angle को हम क्या कह रहे थे, और क्या कहा गया, चली लिखते हैं, यहीं पर solve करना पड़ेगा, क्योंकि कहीं जात दूर जाएंगे तो diagram बनाना पड़ेगा, चली बच्चे, शुडू करते हैं थोड़ा उपर कर लो, चलो बच्चे, एंगल 50, देखो, 50 प्लस X is equal to 180 डिगरी, जो मैं कहती ही जाओनों हो ध्यान से करते जाना, यह दोनों 180 डिगरी, यह वाला और यह वाला, यह पचास है तो नीचे वाला कितना हो गया? 130 डिगरी, ख्लेर हो गया, तो यहाँ पर मैं क्या लिख दूँ, 130 डिगरी, रखे की फॉर्मूला लगाया हमने, यह 50 तो यह 130 बच्चे, यह 130 तो एंगल X is equal to एंगल Y, आंतरिक अपोजिट एंगल, इंटिरियर अपोजिट एंगल जिसको बोलते हैं, ठीक है? तो यह 130 तो यह भी 130 और यह भी 130 और वैसे भी, अगर आप ऐसे भी नहीं जाते हैं, जैसे मैंने बताया, यहाँ पर आप एक आंतर, आंतरिक कोण या इंटिरियर अपोजिट एंगल लिखेंगे, एसे भी नहीं जाते हैं, तो देखो नीचे से भी सॉल्व करते हैं, बहुत सारे तरीके हो सकते हैं, तो यह 130 तो यह भी 130, अपोजिट शीर्शा भी मुख कोण वर्टिकल या पोजिट एंगल्स, ठीक है, यह 130 तो यह 130 तो यह तो 130 था ही, यहाँ पर रेखे क्यों बन रहा है, एक लाइन पर यह 50 है, तो यह कितना बनेगा, 130, ठीक है बच्चे बिलकुल क्लियर है, कैसे भी कर लो जैसे आपका मन कर आते हैं, यहाँ पर अगला कोशिन कहता है, जो भी है वो निकाल देते हैं, जितने भी कोण दिखाई दे रहे हैं, एक सवाई, दोनों पैरलल लाइन है, बच्चा देखो, ध्यान से देखना, बिल्कुल कोई दिक्कत वाली बात नहीं, अगर आपको तरभुज याद हो, त यहाँ पर एक कोण मना है, यह 127 is equal to x जमा y, याद है भाई ये कोण, तिरभुज का भाई ये कोण होता था, एक exterior angle theorem होती थी, x plus y is equal to 127, ऐसा भाई ये कोण जो होती थी, तिरभुज का उसमें एक formula होता था, अला कि अगर आप ये ना करना चाहें, तो आमारे पास और x plus y और अगला formula लगाते हैं, ये दोनो parallel line आपको नजर आ रही है, एक second रोगे मुझे, चलो है, आप करते हैं, बेटा, ये दोनो parallel lines आपको नजर आ रही, एक parallel line ये रही, इसको यहाँ से काटा गया, यहाँ से काटा गया, तो ये angle is equal to ये angle, interior opposite angles, पचास x के बराबर है, ये clear हो गया, ठीक है, ये वाला angle, ठीक है, ये हो गया, 127 है ये, हमने क्या गहा, x plus y is equal to 127 बच्चे, x हमने निकाल लिया, पचास, तो y कितना बचा बच्चो, 77, y हो गया, 77, x हो गया, पच्चास, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, कोई doubt नहीं है, आपकी book में ऐसे हजारों सवाल होंगे, जिसको आप आसानी से निकाल सकते हैं, एक सवाल में आपको white board पर करा देती हूं, यह 30 डिग्री है, यह वाल अंगल 30 डिग्री है, बाकी सारे अंगल, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, यही इनके नाम है, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, निकालने हैं, करें शुरू, यह 30 तो एंगल 2 भी 30, शीरशा भी मुख या vertically opposite angle, हर एक एंगल जब भी आप equal लिखेंगे, तो आपको यहाँ पर reason लिखना होता है, यह एंगल 2 इस इक, यह वाला एंगल, इस वाले एंगल के equal, interior opposite angles, ठीक है, यह 30 है, तो यह भी 30 है, linear pair लगा दो, रैखिक यूग में, तो यह 30 है, तो एंगल 3 कितना हो गया, 1.500, रैखिक यूग में, एक line पर दो कोण 180 degree बनाते हैं, यह 1.500, एंगल 3.500, तो एंगल 7.500, संगत, corresponding angles, ठीक है बच्चे, एंगल 4 is equal to angle 6, एंगल 1 is equal to angle 4, एंगल 1 is equal to angle 6, एंगल 2 is equal to angle 6, इस सारे कोण आप निकालेंगे, simple एक paper पे लिखेंगे, और सारे कोण निकालने कोशिश करेंगे, समझ में नहीं आएगा, तो वरक्षीट को दुबारा देखेंगे, I hope आपको वरक्षीट समझ में है, यह अगली वरक्षीट के साथ मिलते हैं, तो तक बबाई, टेक के, छू पे लिखेंगे, प्यू दू एक काई पसकर में प्याफे, एक कि अधबदी गग्षीट के लिखेंगे, यह दो नहीं है, वरक्षीट काई कोण जेखेंगे, और से अभशो में पीदिनिए, और से आपकर दो दू एकटो W कोबदेगे, यह दो इस एफन्य है, जएगे